एमपी बोर्ड कक्षा 9वीं के विद्यार्थियों को इस वीडियो में यूक्लिड की ज्यामिति का परिचय वाले अध्याय से यहाँ पे प्रश्न बताने वाला हूँ। तो चलो देख लेते हैं, ये सारे प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है और यहीं से प्रश्न आएंगे आपके एग्जाम में। तो ये सारे प्रश्न आपको क्या करना है, अच्छे से देखना है, समझना है और ध्यान से इसे सुनना है। तो चलो मैं आपको बताता हूँ, सही विकल्प चुनकर लिखिए। पहला प्रश्न क्या है, गणित, गणितज्ञ थेल्स का एक सबसे प्रसिद्ध शिष्य आपको लेना है पाइथागोरस प्रमेय, क्योंकि थेल्स जब भी हम प्रमेय में यूज करते हैं तो उसके साथ हमें पाइथागोरस उपयोग करते हैं ना, तो थेल्स और प्रमेय दोनों मिलकर काम कर रहे थे। तो प्रमेय जो पाइथागोरस है उन्होंने पाइथागोरस प्रमेय का निर्माण किया है, तो इसे थेल्स के प्रमेय के साथ यूज किया जाता है। तो इसका जो शिष्य है थेल्स का वो कौन है, पाइथागोरस है। ठीक है, सिंधु घाटी सभ्यता में प्रयुक्त ईंट के लिए अनुपात लंबाई चौड़ाई मोटाई। देखो जब सिंधु घाटी सभ्यता की खुदाई हो रहा था तो वहां पे जो ईंट प्राप्त हुआ है ना वो चार दो एक अनुपात में प्राप्त हुआ था। सीधी सी बात है, मैं डायरेक्ट बता देता हूँ, ये इतिहास का टॉपिक है और यहाँ पे प्रश्न में ऐसे ही यहाँ पे ले दिया है ना, तो यहाँ पे चार दो एक लेना है। इसके बाद है पिरामिड एक ऐसी ठोस आकृति होती है जिसका आधार नहीं होता है। तो जिसका आधार नहीं होता है तो पिरामिड जब बनाओगे तो पिरामिड में नीचे की ओर क्या होगा, आधार रहेगा नहीं रहेगा, जमीन की ओर ना अंदर गड्ढा रहता है, क्योंकि नीचे जमीन रहता है ना तो वहां से और जाने का रास्ता रहता है। ठीक है, मतलब ऊपर से जाओगे आप, आधार से नहीं जाओगे, जमीन से थोड़ा सा ऊपर चढ़ोगे उसके बाद नीचे जाओगे, तो एक रेखा नहीं रहता है वहां पे, याद रखना। ठीक है, इसलिए यहाँ पे रेखा लेना है आपको। त्रिभुजाकार खुद आकृति होता है, ठीक है, अंदर, और ये वर्ग और जो बहुभुज है ये उसके अंदर की आकृति है, लेकिन रेखा कभी भी नहीं होता है। यूक्लिड ने अपनी प्रसिद्ध कृति एलिमेंट्स को कितने अध्यायों में विभाजित किया है, तो तेरह अध्यायों में विभाजित किया है। मैं ऐसे ही बता देता हूँ, यहाँ पे तेरह उत्तर लेना है आपको। ठीक है, आगे देखते हैं। इसके बाद देखो यूक्लिड है, यूक्लिड जो है वो मिस्र वासी है, क्योंकि मिस्र में ही आपको पिरामिड देखने को मिलेगा और किसी देश में नहीं मिलेगा, इसलिए उत्तर क्या लेना है आपको, मिस्र लेना है। चलो रिक्त स्थान देख लेते हैं। रिक्त स्थानों में देखो वे वस्तु जो परस्पर संपाती हो एक दूसरे के खाली स्थान होती है, तो उसे हम क्या कहते हैं, बराबर कहते हैं। तो यहाँ पे आ जाएगा बराबर आ जाएगा। पूर्ण अपने भाग से खाली स्थान होता है, तो पूर्ण अपने भाग से क्या होता है, बड़ा होता है, यहाँ पे बड़ा आ जाएगा। एक खाली स्थान वह है जिसकी केवल लंबाई व चौड़ाई होती है, तो उत्तर क्या लेना है, पृष्ठ लेना है। एक पृष्ठ वह है जिसकी केवल लंबाई और चौड़ाई बस होता है। एक रेखा के सिरे को खाली स्थान कहते हैं, मतलब इसको क्या कहते हैं, तो इसको हम कहते हैं बिंदु कहते हैं। पृष्ठ की परिभाषा खाली स्थान होती है, तो पृष्ठ की परिभाषा जो है वो सीधी होती है।
एक शांत रेखा को खालिस्तान रूप खालिस्तान रूप आ, हाँ रूप से बढ़ाया जा सकता है। तो यहाँ पे आपको लेना है अनिश्चित, अनिश्चित रूप से बढ़ाया जा सकता है। ठीक है, नेक्स्ट देखो, इसके बाद है यहाँ पे सही जोड़ी मिलाओ, है ना। तो सही जोड़ी मिलाओ में देखो दो भिन्न प्रतिच्छेदी रेखा, तो दो भिन्न प्रतिच्छेदी रेखा जो है वो क्या है, समांतर नहीं हो सकता, ये यहाँ पे लेना है। आगे मैं आपको समझाऊंगा इसे। एक शांत रेखा को, तो एक शांत रेखा जो है ना इसे लेना है, अनिश्चित रूप से बढ़ाया जा सकता है, तो ये आ जाएगा एक शांत रेखा में। इसके बाद सभी समकोण, सभी समकोण जो है वो होगा एक दूसरे के बराबर होते हैं, तो सभी समकोण एक दूसरे के बराबर, तो यहाँ पे इस तरह से यहाँ पे एफ में ले लो इसको। दो भिन्न रेखाओं में एक से अधिक बिंदु, ठीक है, एक से अधिक बिंदु, तो चौथा जो आएगा वो सी में आएगा, उभयनिष्ठ नहीं हो सकता, तो ये सी में आ गया। इसी तरह से दिए हुए दो बिंदुओं से होकर यहाँ पे आए एक अद्वितीय रेखा खींच खींची जा सकती है, ये लेना है, और पृष्ठ के किनारे रेखाएं होती हैं, ये इसका उत्तर रहेगा। इसके बाद देखो एक शब्द एक वाक्य में उत्तर, तो पहला प्रश्न क्या है, यूक्लिड की प्रथम अभिगृहित क्या है। तो यूक्लिड की प्रथम अभिगृहित क्या है, तो वे वस्तु जो एक ही वस्तु के बराबर हो या हम कहें एक दूसरे के बराबर होती है। तो आप डायरेक्ट कह सकते हैं कि एक दूसरे के बराबर, सीधा मैं यहाँ पे एक शब्द में लिख लेता हूं, एक दूसरे के बराबर, ठीक है, ये इसका उत्तर होगा। इसके बाद दूसरा है यूक्लिड की पांचवी अभिकृति लिखिए। तो पांचवी अभिकृति क्या है, तो पूर्ण अपने भाग से क्या होता है, बड़ा होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लिख सकते हो पूर्ण अपने भाग से क्या होता है, बड़ा होता है, ठीक है, ये लिखना है। चलो दिखाई दे रहा है यहाँ पे देखो। तीसरा, एक ठोस की परिसीमाएं क्या कहलाती है, एक ठोस की परिसीमाएं क्या कहलाती है, तो उत्तर क्या लेना है, पृष्ठ कहलाती है ना, तो इसका उत्तर हो जाएगा पृष्ठ। और इसके बाद है एक रेखा के सिरे क्या होते हैं, तो यहाँ पे क्या लेना है, बिंदु लिखना है, बिंदु आ जाएगा इसका उत्तर। सिंधु घाटी सभ्यता प्रयुक्त ईंट के लिए लंबाई चौड़ाई मोटाई क्या है, तो अभी जैसे हमने इसके बारे में प्रश्न पढ़ा है ना, चार दो एक अनुपात का होता है, ये आएगा इसका उत्तर, ठीक है। अब सत्य असत्य देख लेते हैं। देखो सत्य असत्य में पहला प्रश्न, एक सेकंड थोड़ा सा और जूम करता हूं मैं।
ठीक है, देखो प्राचीन भारत में सुलभा सूत्र ज्यामिति रचनाओं के लिए महत्वपूर्ण ग्रंथ थे। तो उत्तर यहाँ पे क्या होगा, सत्य होगा क्या सत्य होगा? ये सत्य होगा, यहाँ पे राइट करो। ठीक है, श्री यंत्र में एक दूसरे के साथ जुड़े नौ समद्विबाहु त्रिभुज अंतर्निहित है, तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ भी ये सत्य होगा। तीसरा है एक ठोस की तीन विमाएं होती है, ये सत्य है क्या सत्य है? ठोस सही है। ठीक है, ठोस ठोस की तीन विमाएं होती है। एक पृष्ठ की दो विमाएं होती है, ये भी सत्य है। लंबाई चौड़ाई, ठीक है, ये तीन विमाएं ठोस द्रव गैस वाला होता है ना, वैसी है। ठीक है, एक रेखा की एक विमा होती है, एक रेखा की विमा होती है, ये भी सत्य है। सिर्फ रेखा को हम एक विमा कहते हैं। एक बिंदु की कोई विमा नहीं होती, तो इसकी कोई विमा होती है, ये भी सत्य है। ठीक है, क्योंकि इसकी कोई विमा नहीं होती है। एक बिंदु बस रहेगा तो उसका कोई रेखा बनेगा नहीं बनेगा ना, तो विमा नहीं होती। एक बिंदु से होकर केवल एक ही रेखा खींची जा सकती है, एक बिंदु से होकर केवल एक रेखा नहीं, गलत है। एक बिंदु से होकर कई रेखाएं खींची जा सकती कहता है, तो यहाँ पे ये सत्य होता है। यहाँ पे इसलिए इसे हम क्या करेंगे, असत्य लेंगे। ठीक है, आठवां देखो, आठवां में दो भिन्न बिंदुओं से होकर जाने वाली असंख्या असंख्य रेखाएं हैं, तो ये असत्य है। ठीक है, असंख्य रेखा नहीं होती है। यदि दो वृत्त बराबर हैं तो उनकी त्रिज्या बराबर होती है, ये सत्य है। ठीक है, दो वृत्त बराबर है तो उनकी त्रिज्या क्या होगी, बराबर ही होगी। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। आप देखो यहाँ पे आ जाते हैं अति लघु प्रश्न में, ये दो अंक के प्रश्न है। ठीक है, ज्यादा नहीं है, थोड़ा सा है, मैं आपको इसको समझा भी दूंगा। ठीक है, कैसे बनेगा। देखो पहला प्रश्न क्या है, परिभाषित कीजिए, मतलब परिभाषा समांतर रेखा। समांतर रेखा क्या है, वे रेखाएं जो एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करती समांतर रेखा कहलाती है। जैसे कि समांतर रेखा ये रहा, ये समांतर रेखा है, ये जितना आगे बढ़ा लो कभी भी एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करेगी। ठीक है, तो छठवां का उत्तर आपको मिल गया इस तरह से। इसके बाद क्या है, लंब रेखा। लंब रेखा क्या है, वे रेखा जिनके बीच का कोण समकोण हो लंब रेखा कहलाता है। कैसे होगा लंब रेखा, तो लंब रेखा इस तरह से एक लाइन रहेगा, इसके बीचों बीच यहाँ पे एक रेखा लंब सीधा सीधा चला जाएगा, ये नब्बे अंश का, समकोण का मतलब क्या है नब्बे अंश, इस पार भी नब्बे अंश का, तो इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम लंब रेखा कहते हैं। एक रेखा पे ऊपर में जो लंब रेखा है यही लंब रेखा कहलाता है। परिभाषित कीजिए रेखाखंड। रेखाखंड, रेखाखंड के बारे में जानते हो? नहीं जानते हो ना, मैं बता देता हूँ। वह रेखा जिनके दो निश्चित अंतः बिंदु हो रेखाखंड कहलाती। कैसे, जैसे कि एग्जाम्पल में देखो, एक बिंदु दो बिंदु, ये दो बिंदु है और दोनों बीच, दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी को ही हम क्या कहते हैं, रेखाखंड। ठीक है, तो ये रेखाखंड है।
वृत्त की त्रिज्या, वृत्त की त्रिज्या देखो, वृत्त के, एक सेकंड मैं आपको दिखाता हूँ। वृत्त की त्रिज्या, वृत्त के केंद्र से वृत्त की परिधि पर स्थित किसी बिंदु से मिलाने वाले रेखाखंड वृत्त की त्रिज्या कहलाती है। ठीक है, उत्तर कैसे बनाओगे समझ में आया? नहीं आया होगा तो मैं आपको चित्र में बताता हूँ। देखो यहाँ पे मैं एक वृत्त बनाता हूँ, ये रहा वृत्त, यहाँ पे बिंदु पॉइंट। ये वृत्त कैसे बना होगा आप लोगों को पता होगा, प्रकार, प्रकार में नुकीला हिस्सा यहाँ पे रहेगा और शीश वाला हिस्सा यहाँ से, ये गोल घूमते रहेगा इस तरह से। और ये केंद्र बिंदु से आप जहां की भी लंबाई नापोगे, ठीक है, यहाँ से यहाँ वृत्त के इस किनारे तक के, तो उन सभी की लंबाई एक बराबर रहेगा, बिल्कुल रहेगा। तो यहाँ से यहाँ की लंबाई को ही हम क्या कहते हैं, त्रिज्या कहते हैं, आर कहते हैं। ठीक है, इसे आर से दर्शाते हैं। तो देखो ये इस तरह से वृत्त बनता है। ठीक है, आगे देखो वृत्त की त्रिज्या बन गया। परिभाषित कीजिए वृत्त वर्ग। वर्ग क्या होता है? वर्ग जो है वो जिसकी चारों भुजाएं बराबर उसे वर्ग कहते हैं। ठीक है, तो वर्ग कैसे बनेगा आकृति में, तो इसको मैं बता देता हूं। ये इस तरह से बनेगा। मान लो एक भुजा दो है तो ये भी दो है, ये भी दो है, ये भी दो है, लेकिन तीन रखता हूं तो सभी भुजा क्या हो जाएगा, ये भी तीन, ये भी तीन, ये भी तीन, ये भी तीन। इसी को हम वर्ग कहते हैं। मतलब सभी भुजाएं क्या है, बराबर होना चाहिए, तभी वो वर्ग कहलाएगा। ठीक है, आगे देखते हैं। इसके बाद देखो, आप यूक्लिड की पांचवी अभिधारणा को किस प्रकार लिखेंगे ताकि वह सरलता से समझी जा सके। इस परिणाम को निम्नलिखित रूप से रूप में भी व्यक्त किया जा सकता है। दो भिन्न प्रतिच्छेदी रेखाएं एक ही रेखा के समांतर नहीं होता, ठीक है, नहीं हो सकता। तो इसको समझाने की जरूरत नहीं है। ठीक है, यहाँ पे स्पष्ट कर दिया है, प्रतिच्छेदी रेखाएं एक ही रेखा के समांतर नहीं हो सकता। दो प्रतिच्छेदी रेखा मतलब ऐसे कर दो और ये रहा इस तरह से। तो क्या ये समांतर रहे, रहेगा? बिल्कुल नहीं। जिस भी जगह में ये क्रॉस हो रहा है, इसका मतलब ये क्रॉस हो रहा है तो बता रहा है कि ये दोनों कभी भी कोई भी कंडीशन में समांतर नहीं हो सकती। ठीक है, ये समझ में आ गया। चलो अब लघुत्तरीय प्रश्न देखते हैं, तीन अंक वाला। ठीक है, तीन अंक वाला आएगा तो कैसे बनाओगे? तो देखो तीन अंक वाले प्रश्न में यदि दो बिंदु ए, ए और बी के बीच एक बिंदु सी, ऐसी स्थिति में ऐसी स्थिति है कि ए बी बराबर बी सी, तो सिद्ध कीजिए कि ए सी बराबर one upon two A B, एक आवृत्ति खींचकर स्पष्ट कीजिए कह रहा है। ठीक है, तो मैं आपको दिखा देता हूं यहाँ पे इसका उत्तर। इस तरह से एक रेखा बनाओगे, ए और बी, इसके मध्य बिंदु क्या है, सी है। ठीक है, तो ए से बी और सी से बी दोनों क्या होगा, बराबर रहेगा, जैसे कि ए सी बराबर बी सी। बराबरों को बराबरों में जोड़ने पर, तो जोड़ेंगे तो क्या प्राप्त होगा, ए सी और सी बी दोनों को जोड़ेंगे तो डायरेक्ट ए बी प्राप्त होगा। ठीक है, क्या प्राप्त होगा, ए बी प्राप्त होगा। तो देख लो इन दोनों को जोड़ दिया गया तो ए बी प्राप्त हुआ, और दोनों का मान बराबर है तो हम दोनों को एक जैसे लिख सकते हैं, जैसे कि ए सी ए सी बिल्कुल लिख सकते हैं, या फिर सी बी सी बी भी लिख सकते हैं। तो डायरेक्ट आपको ये वाला लाइन ना लिख के, ठीक है, ये वाला लाइन ना लिख के डायरेक्ट दो ए सी और ए बी लिख देना है, ठीक है। कैसे हुआ यहाँ पे बताया है मैंने, अभी क्या बताया आपको, ये दोनों का योग होता है ए बी होता है, तो ए बी प्राप्त हो गया, ठीक है। अब ये जो दो है, मुझे ए सी का मान निकालना है, एक सेकंड, किसका मान निकालना है यहाँ पे, हाँ ए सी का मान, ए सी का मान निकालना है, तो ये दो यहाँ पे आ जाए ए बी अपान टू इस तरह से, ठीक है। तो ए सी बराबर ए, एक अपान दो ए बी, ठीक है, इसके साथ इंटू में, तो ये इसका उत्तर है। चलो आगे देखते हैं। इसके बाद देखो नेक्स्ट प्रश्न है तेरहवां, आकृति में यदि ए सी बराबर बी डी है तो सिद्ध कीजिए कि ए बी बराबर सी डी। बहुत आसान है, ए बी सी डी एक रेखा है, ठीक है, ए बी के बराबर बी सी है, बी सी के बराबर सी डी है, इस तरह से तीनों जो है आपस में क्या है, बराबर है, ठीक है। तो क्या करेंगे, तो हम यहाँ पे ए से सी लेते हैं, तो ए सी के बीच मध्य बिंदु क्या है, बी है, तो मतलब A B plus B C दोनों का मान होगा, ठीक है। तो ये पहला समीकरण हमने ले लिया, ए सी बराबर क्या हो गया, बी डी, क्योंकि ये सी तो इसके मध्य में एक बिंदु और बी से डी लेते हैं तो मध्य में सी बिंदु है, तो दोनों क्या है, ए सी बराबर है बी डी के, ये पहला समीकरण बन गया। और यहाँ से यहाँ जब लेंगे तो इसके मध्य में दो बिंदु आते हैं, मतलब एक बिंदु आते हैं, तो ये एक रेखा और ये एक रेखा, दो रेखा हो गया, दोनों का योग यहाँ पे इतना प्राप्त होगा, ठीक है, दो समीकरण बन गया। अब क्या करने वाले हैं, अब इसी तरह से बी डी के लिए करेंगे, तो बी डी के मध्य में सी बिंदु है, तो बी सी और सी डी बराबर क्या होगा, बी डी होगा, जैसे कि यहाँ पे बताया तीसरा में, ठीक है। अब क्या करेंगे, अब यहाँ पे देखो चूंकि सी बिंदु, बी बिंदु और डी के बीच की स्थिति, ठीक है, तो समीकरण एक दो तीन तीनों का यूज कर देंगे, तो इन दोनों की तुलना कर देते हैं। देखो ये रहा, तो ये दोनों बराबर थे, तो ये दोनों तुलना हो कि ये इस तरह से प्राप्त हो गया। तो यहाँ पे B C B C cut गया, बचेगा ए बी और प्लस सी डी, तो ए बी और सी डी यहाँ पे बचा है, ठीक है, समझ में आ गया इस तरह से, ठीक है। आगे देखते हैं, इसके बाद देखो चार अंक के प्रश्न, सिद्ध कीजिए कि एक दिए हुए रेखाखंड पर समबाहु त्रिभुज की रचना की जा सकती है। अब यहाँ पे दिए हुए कह रहा है, कहाँ पे है भाई दिए हुए रेखाखंड दिया है कि नहीं दिया है, तभी तो हम कुछ रचना कर पाएंगे ना। यहाँ पे दिया नहीं, डायरेक्ट उत्तर दे दिया है, मैं भी अब आपको उत्तर ही बता सकता हूँ, ठीक है। यहाँ पे और आगे कुछ नहीं दिया है, चलो मैं दिखाता हूँ, ये रहा इसका उत्तर, पूरा का पूरा देख लो, ठीक है। मैं इसे समझाना चाहता था लेकिन चित्र नहीं दिया तो मुझे ही खुद चित्र बनाना पड़ेगा। चलो आगे देख लेंगे इसको। इसके बाद यहाँ पे अंतिम प्रश्न देख लेते हैं, ये रहा अंतिम प्रश्न, पंद्रहवां प्रश्न, ठीक है। और यहाँ पे क्या करना है, इसको सिद्ध करना है। तो ये देखो यहाँ पे इसकी आकृति दिया हुआ है ना, इसको मैं आपको ऐसे ही दिखा देता हूँ। तो ये रहा इसका उत्तर अंतिम, ठीक है। इतने ही प्रश्न इसमें है और ज्यादा नहीं है। तो आपको अध्याय पांच से बस इतने प्रश्नों की तैयारी करना है।